नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आप जानते हैं राष्ट्रमंडल खेल चल रहे हैं, अर्थात कॉमनवेल्थ गेम 2022 चल रहे हैं इंग्लैंड के अंदर। इंग्लैंड के अंदर एक जगह है बर्मिंघम, वहाँ ये राष्ट्रमंडल खेल चल रहे हैं। बहुत अच्छा प्रदर्शन भारत का रहा, अभी तक एक गोल्ड भी जीत लिया गया है, कुल मिलाकर चार पदक हासिल कर लिए हैं। तो राष्ट्रमंडल से संबंधित क्या आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं वो हम देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न बच्चों आपके लिए ये है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है। तो सबसे सिंपल सी बात है, पहला ऑप्शन सही होगा बर्मिंघम में, इंग्लैंड के अंदर। इंग्लैंड के अंदर बर्मिंघम में जो कॉमनवेल्थ गेम 2022 है इसका आयोजन किया जा रहा है। ये बाईसवां जो है राष्ट्रमंडल खेल है। जब से शुरुआत हुई है इसकी ना, तब से ये बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल है। आप जानते हैं कि mira bai chanu ने इसमें गोल्ड जीत लिया है। उनचास किलोग्राम की कैटेगरी में वेट लिफ्टिंग में इन्होंने गोल्ड जीता है। ये उनचास किलोग्राम कैटेगरी का मतलब इनका वेट है उनचास किलोग्राम का। ऐसा मत सोच लीजिएगा जो उठा रही है भार ये उनचास किलो, नहीं, ये तो सौ के आसपास होते हैं। पहले राउंड में तो चौरासी किलोग्राम था, फिर अट्ठासी, उसके बाद नब्बे, ठीक है। चौरासी वाला इन्होंने उठा लिया था, अट्ठासी वाला उठा लिया था, नब्बे वाला नहीं उठा पाई थी। फिर दूसरे राउंड में इन्होंने सौ से ऊपर के जो वेट है वो उठाए थे, ठीक। इसके अलावा इनको 2018 में भी जो कॉमनवेल्थ गेम हुआ था उसमें भी गोल्ड मिला है इनको। मणिपुर की रहने वाली हैं ये। राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कितने साल के बाद होता है, कितने समय के अंतराल में होता है? तो चार वर्ष के अंतराल में होता है बच्चों, चार वर्ष के अंतराल में होता है। राष्ट्रमंडल खेल का जो आयोजन है वो चार वर्ष के अंतराल में होता है, हर चार वर्ष के बाद होता है। और राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत कब हुई थी? तो शुरुआत 1930 में हुई थी बच्चों, 1930 में हुई थी। और पहला जो ये राष्ट्रमंडल खेल हुआ था कहाँ आयोजित किया गया था? कनाडा में किया गया था बच्चों। कहाँ पे? कनाडा के हैमिल्टन शहर में, ठीक। इसके अलावा इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, 2022 का जो ये बाईसवां कॉमनवेल्थ गेम हो रहा है ना, यहाँ पर पहली बार महिला क्रिकेट टीम को भी शामिल किया गया टी ट्वेंटी में। टी ट्वेंटी मैच होगा और पहली बार महिला क्रिकेट टीम को शामिल किया गया है इस कॉमनवेल्थ गेम्स में। इससे पहले भी उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरुआत हुई थी, लेकिन पुरुषों के लिए शुरुआत हुई थी उसमें, पुरुषों के लिए, फिर बाद में बंद कर दिया गया था।
इसके अलावा राष्ट्रमंडल खेल का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ का जो गेम का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? तो नोट कर लीजिएगा, ये हेडक्वार्टर लंदन में है। हेडक्वार्टर ये लंदन में है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में वर्तमान में कुल कितनी टीमें जो है भाग ले रही हैं? तो बहत्तर देश टोटल पार्टिसिपेट कर रहे हैं बच्चों, टोटल बहत्तर देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो 72 इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें अभी वर्तमान में इंडिया की पोजीशन में आपको बताऊं, इंडिया जो है अभी आठवें नंबर पर है, पहले नंबर पर चल रहा है। आज की डेट की मैं बात कर रहा हूँ, आज सुबह इकतीस जुलाई सुबह की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। अभी तो चल ही रहा है ये, उसमें अच्छा प्रदर्शन करेंगे ही। तो ऑस्ट्रेलिया सबसे आगे है, उसने 20 पदक जीत लिए हैं, कुल 20 पदक। राष्ट्रमंडल 2022 की शुरुआत कब हुई है, कब से कब तक होगा बच्चों, ये आपको मालूम होना चाहिए, नोट कर लीजिएगा। 28 जुलाई से शुरू हो गया है, 8 अगस्त तक रहेगा। 28 जुलाई से 8 अगस्त तक ये राष्ट्रमंडल खेल 2022 चलते रहेंगे। राष्ट्रमंडल खेल की वर्तमान महासचिव कौन है? और ये पहली महिला है जो राष्ट्रमंडल खेल की महासचिव हैं, इनका नाम पैट्रिसिया है, ठीक है। तो बी ऑप्शन सही होगा, पैट्रिसिया स्कॉटलैंड। नेक्स्ट, राष्ट्रमंडल खेल का आदर्श वाक्य क्या है, थीम क्या है, थीम पूछा गया है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 का थीम पूछा गया है आपसे। इसका राइट आंसर होगा games for everyone, games for everyone, सबके लिए खेल। वर्ष 2018 राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कहाँ हुआ था? इससे पहले चार साल पहले जो राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन है वो कहाँ पर हुआ था, वो भी इम्पोर्टेंट पूछा जा सकता है करंट अफेयर के क्वेश्चन में। ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में हुआ था बच्चों। और नोट कर लीजिएगा, ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा बार हुआ है, ऑस्ट्रेलिया में अब तक तीन बार हो चुका है। सबसे ज़्यादा कहाँ पर राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन हुआ है तो ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, ठीक। और पहले स्थान पर कौन रहा? इक्कीसवां जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ था उसमें पहले स्थान पर भी ऑस्ट्रेलिया रहा है, आज भी ऑस्ट्रेलिया सबसे आगे है। और तीसरे स्थान पर हमारा भारत रहा था, इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल में तीसरे स्थान पर हमारा भारत रहा था। राष्ट्रमंडल खेल में हॉकी को पहली बार कब शामिल किया गया था? तो हॉकी को पहली बार शामिल किया गया बच्चों उन्नीस सौ अट्ठानवे में, 1998 में शामिल किया गया था राष्ट्रमंडल खेल में। राष्ट्रमंडल खेल अंतिम बार कहाँ आयोजित किया गया था?
भारत के अंदर है, ये भारत के अंदर, भारत के अंदर पूछा है। राष्ट्रमंडल खेल भारत में अंतिम बार कहाँ आयोजित किया गया था? तो 2010 की बात है बच्चों, 2010 में एक ही बार हुआ है। अंतिम बार कहा जाए या एक ही बार हुआ है, वो इंडिया में एक ही बार हुआ है 2010 में, और दिल्ली में हुआ था, ठीक है। और वो उन्नीसवां था, वो उन्नीसवां था, उन्नीसवां राष्ट्रमंडल खेल था। इसमें भारत ने सबसे ज़्यादा 101 पदक जीते थे, अब तक के सबसे ज़्यादा पदक इसी में जीते थे, 101। इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल में भारत ने कितने पदक जीते थे बच्चों? अभी जो इससे पहले हुआ था उसकी बात की जा रही है, तो उसमें छाछठ पदक जीते थे, जबकि जो उन्नीसवां हुआ था राष्ट्रमंडल खेल दिल्ली के अंदर, उसमें 101 पदक जीत लिए थे, जो कि सब अब तक के सबसे हाईएस्ट है। जबकि इससे पहले जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ था उसमें मात्र छाछठ पदक जीते थे। राष्ट्रमंडल खेल में भारत को पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया है? अब तक के जितने राष्ट्रमंडल खेल है उसमें सबसे पहले गोल्ड जिताया है किसने? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए, गर्व की बात है, the flying man Milkha Singh right answer है, मिल्खा सिंह ने। ऐसे भी एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि राष्ट्रमंडल खेलों में पहला पदक जिताने वाला वो भारतीय कौन था? मतलब ऐसा नहीं गोल्ड नहीं पूछा जा रहा स्पेसिफिक कि पदक किसने जिताया था, पहला भारतीय कौन था जिसने पदक जिताया था। तो राशिद अनवर राइट आंसर है आज राशिद अनवर। ठीक है बच्चों, तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। ये इंपॉर्टेंट है। अब जैसे जैसे भारत की स्थिति मजबूत होती जाएगी, पदक जीतते जाएंगे, तो मैं आपको इन्फॉर्म करता जाऊंगा, मैं आपके लिए वीडियो बनाता जाऊंगा, क्योंकि आने वाले जो एग्ज़ाम्स हैं उनमें ये करंट अफेयर का बहुत चुनिंदा, बहुत पसंदीदा ये विषय होने वाला है। तो लाइक कर लीजिएगा, शेयर ज़रूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके अलावा कंप्लीट चीज़ें मैराथन क्लासेस पढ़ाई गई हैं आपके एग्ज़ाम के लिए, कम समय में आप तैयारी कर सकते हैं। नमस्कार।